khushi boutique चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी दबाइए, ऑल पे क्लिक कीजिए लेटेस्ट डिजाइन के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Main Sharmila fageriya, aap dekh rahe hain Khushi boutique. आज मैं आपके लिए एक और यूजफुल video लेके आई हूँ। आज की video में मैं आपको बताऊंगी कि लेफ्ट राइट बाजू का पता कैसे लगाएं, कि कौन सी बाजू कौन से हाथ में लगेगी, सीधे और उल्टे हाथ की बाजू कौन सी रहेगी, तो इसका हम पता कैसे लगाएंगे और कैसे हम इसे अटैच करेंगे। तो देखिए, मैंने बाजू ये कटिंग करके रेडी कर ली है और ये मैंने कुर्ती भी सिल के रेडी कर ली है। अब हम इसमें बाजू अटैच करेंगे। बाजू अटैच करने से पहले हमें ये पता लगाना है कि कौन सी बाजू हमारी राइट साइड में लगेगी और कौन सी बाजू हमारी लेफ्ट साइड में लगेगी। तो इसके लिए मैं आपको बता देती हूँ। जैसे फ्रंट साइड में यहाँ से आर्म होल की कटिंग की है मैंने, इसी तरह से हम बाजू की कटिंग भी करते हैं। जैसे मैंने बाजू का मुंह बना के रेडी कर लिया है, इसमें मैंने अस्तर भी अटैच कर लिया है। सबसे पहले तो आप कपड़े का ध्यान रखें, जैसे आपके पास प्लेन कपड़ा है तो इस पे आपको निशान लगा के रखना है, उल्टे और सीधे कपड़े का। जैसे ये साइड उल्टी रहेगी और ये जो बाहर की साइड है ये दोनों साइड सीधी होनी चाहिए। दोनों बाजू को हम आमने सामने रखेंगे ऐसे, या आप उल्टी साइड से रख लीजिए जैसे इस तरह से, तो यहाँ भी आमने सामने हो जाती है बाजू इस तरीके से। तो इस तरह से आप बाजू को रखेंगे और इसके बाद बाजू को फोर फोल्ड करेंगे। ये डबल बाजू है, इसको हमने डबल फोल्ड कर दिया है, तो ये बाजू का कपड़ा फोर फोल्ड हो गया है। अब देखिए, हमें यहाँ से फ्रंट साइड की कटिंग करनी है। यहाँ से बाजू के आर्म होल की जैसे कटिंग करनी है। अगर हम यहाँ से कटिंग नहीं करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारा झोला आएगा, यहाँ पे फुग्गा आ जाएगा, तो इसलिए आपको यहाँ से फ्रंट साइड की कटिंग करनी है। फ्रंट साइड की कटिंग करने के लिए हमें दो पार्ट उठाने हैं और दो पार्ट को उठा के इस तरह से और ऐसे पलट लेंगे इस तरह से, और यहाँ से निशान लगा लेंगे कटिंग करने के लिए। तो देखिए, मैंने इस तरह से निशान लगा लिया है। यहाँ से हम कटिंग कर लेंगे। बाजू का फ्रंट आर्म होल कटिंग करने के लिए आपको बाजू इसी तरीके से रखनी है। दोनों साइड, बाहर की साइड एक जैसी होनी चाहिए और अंदर की साइड एक जैसी, सुलटा हो या उल्टा हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और अब जैसे हमने फ्रंट साइड की कटिंग कर ली है तो यहाँ पे हम लिखेंगे एफ, और यहाँ भी फ्रंट साइड में जहाँ से हमने कटिंग की है तो यहाँ पे भी हम एफ लिख देंगे। अब आप बाजू अटैच करने के लिए तैयार हो जाइए और कुर्ती को उल्टा कीजिए। कुर्ती को आपको इस तरह से उल्टा रख लेना है बाजू अटैच करने के लिए। यहाँ पे आपको निशान लगा लेना है। अगर आपने प्लेट डाली है तो भी आपको पता है कि यहाँ पे फ्रंट साइड है, अगर प्लेट नहीं डाली है तो यहाँ से कटिंग के हिसाब से भी आप पता लगा सकते हैं कि ये फ्रंट साइड है। नहीं तो आप यहाँ पे भी एफ लिख सकते हैं या सही का निशान लगा सकते हैं।
जैसे हमने बाजू पे लगाया सेम इसी तरीके से हम यहाँ पे भी निशान लगा लेंगे। इस तरह से मैंने दोनों साइड निशान लगा लिया है, फ्रंट साइड का, आगे की साइड का। अब हम यहाँ पे बाजू अटैच करेंगे। तो बाजू अटैच करने के लिए आपको यहाँ से फिटिंग की थोड़ी सी सिलाई हटानी है, आपको फिटिंग पक्की नहीं करनी है, पहले थोड़ी सी सिलाई हटा लेंगे। यहाँ से आपको बस इतनी सी सिलाई हटा लेनी है, ज़्यादा नहीं हटानी है। अब देखिए बाजू का ये फ्रंट हिस्सा है, यहाँ पे ये फ्रंट हिस्सा है। यहाँ से बाजू अटैच करते समय हम फ्रंट हिस्से को एक साइड रख देंगे इस तरह से, और ये बैक साइड है। और बाजू में देखेंगे कि बैक साइड हमें पहले अटैच करनी है, तो फ्रंट साइड इस साइड रह जाएगी और बैक साइड से हमें बाजू अटैच करना स्टार्ट करना है। यहाँ से हम इस तरह से रख लेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। अगर आपके पास कोई आलपिन है तो यहाँ पे आलपिन लगा दीजिए ताकि ये कपड़ा इस तरह से इसके नीचे ना आए। तो इस कपड़े को हमें ऐसे रखना है और इसके ऊपर हमें बैक साइड जोड़ना है, तो फ्रंट साइड हमें छोड़ देना है यहाँ पे और बैक साइड हमें जोड़ना स्टार्ट करना है। तो बैक साइड को हम यहाँ पे रखेंगे और यहाँ से सिलाई स्टार्ट करेंगे। इस तरह से यहाँ से सिलाई स्टार्ट करनी है और थोड़ी थोड़ी दूर में कपड़े को यहाँ पे इस तरह से सेट करके सिलाई लगानी है, ना कि आपको पूरी लंबी दूर तक ऐसे सेट करना है। यहाँ पे आपको थोड़ी थोड़ी दूर में कपड़ा सेट करना है। फिर थोड़ी दूर पे हम कपड़ा सेट करेंगे और फिर यहाँ पे सिलाई लगा, फिर थोड़ी दूर में कपड़ा सेट करेंगे। यहाँ पे हमने स्टॉपर लगा दिए हैं तो इनको हम बंद कर लेंगे। फिर थोड़ी दूर में कपड़ा सेट करेंगे और फिर हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। अब देखिए यहाँ से फ्रंट साइड स्टार्ट हो गई है, तो यहाँ पे हमने अफ लिखा था और बाजू पे हमने यहाँ पे अफ लिखा था, तो ये दोनों फ्रंट साइड इकट्ठी हो गई है। ये दोनों फ्रंट साइड है, ये फ्रंट साइड में जुड़ गई है और बैक साइड में हमने कोई निशान नहीं लगाया था, तो ये बैक साइड है। अब हम इस सिलाई को कंप्लीट कर लेते हैं।
अब मैं आपको दिखा देती हूँ बाजू हमने किस तरह से अटैच की है। तो देखिए हमने बाजू फिटिंग की सिलाई से पहले अटैच की है। यहाँ बैक साइड है, यहाँ पे हमने कोई अफ नहीं लिखा था और यहाँ पे फ्रंट साइड है तो यहाँ पे हमने अफ लिखा था या सही का निशान लगाया था, तो ये बाजू फ्रंट साइड में अटैच हो गई है। सेम इसी तरीके से हम यहाँ पे भी बाजू अटैच करेंगे। अब हम कपड़े को इस तरह से रखेंगे, कुर्ती को हम इस तरह से रखेंगे। फ्रंट साइड नीचे की साइड होनी चाहिए और बैक साइड ऊपर की साइड। अब हम यहाँ से थोड़ी अब हम यहाँ से थोड़ी सी सिलाई हटा लेंगे, इतनी सी। अब देखिए फ्रंट साइड यहाँ पे आ गई है नीचे की साइड, तो हम यहाँ पे रखेंगे मशीन को और अब हम देखेंगे कि बाजू की फ्रंट साइड कौन सी है। बाजू को उल्टा किया, यहाँ सीधी साइड से बाजू की सीधी साइड को मिला लेंगे और यहाँ पे रखेंगे। की बार हमने फ्रंट साइड से सिलाई स्टार्ट की है, यहाँ से बैक पार्ट को हमने हटा लिया है थोड़ा सा और ये फ्रंट साइड है, तो इसके ऊपर हम बाजू इस तरीके से लगाएंगे। देखिए इस तरह से हमने बाजू पे भी एफ लिखा था और ये कुर्ती पे भी एफ लिखा था, तो ये हमारे सारे इकट्ठे हो गए हैं। इस तरीके से आप अपनी kurti me baju लगा लीजिए और इसके बाद में आपको यहाँ से फिटिंग कर लेनी है। जितनी आपको बाजू की फिटिंग करनी है अपने हिसाब से कर लीजिएगा। इस तरह से बाजू अटैच करने में आपको खुला या टाइट करने में दिक्कत भी नहीं होगी। अगर कुर्ती टाइट या खुली हो जाती है तो आप यहाँ पे सिलाई कम या ज़्यादा लगा सकते हैं। video पसंद आए तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा और चैनल को जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया तो khushi boutique चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट video में।